आप सभी को पता होगा कि 26 जुलाई को kargil vijay diwas के रूप में मनाया जाता है। और आपने देखा होगा कि वैसे तो भारत और पाकिस्तान के बीच कई बार युद्ध हो चुका है और आप देखेंगे हर बार पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी, लेकिन फिर भी आप देखिए वो सुधरने का नाम नहीं लेता है। और 1999 में कारगिल युद्ध भी हुआ था। और आज की इस क्लास में हम लोग विस्तार से इस पर एक ओवरव्यू ले लेते हैं, क्योंकि आपको बता दूँ इस तरह की जो भी घटनाएँ होती हैं, जो भी युद्ध हुए हैं, वो आप लोगों की एक सामान्य जानकारी के लिए भी ज़रूरी है। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है तब भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। देखिए, हमारा प्यारा भारत है और आप सभी जानते हैं कि 1947 तक पाकिस्तान हमारा ही हिस्सा हुआ करता था, भारत में ही शामिल था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिलती है और उसी समय आप देखिए कि पाकिस्तान अलग हो जाता है। और अभी भी आप देखेंगे कि पाकिस्तान से हमारे गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख की सीमा लगी हुई है। और आप देखेंगे कि बांग्लादेश भी पहले पाकिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1971 में जो भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर, उस समय आप देखिए कि पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे भारत ने। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और बांग्लादेश उस समय आज़ाद हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि जम्मू कश्मीर में हमेशा विवाद बना रहा है और 2019 में आपने देखा होगा 370 और 35 से हटा दी गई और जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया। एक आपका लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है और जम्मू कश्मीर भी आपका केंद्र शासित प्रदेश है। लेकिन आप देखेंगे जम्मू कश्मीर में दिल्ली की तरह आपकी विधानसभा भी होगी, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और लद्दाख की सीमा आप देखिए कि चाइना से लगती है, अफगानिस्तान से लगती है और पाकिस्तान से लगती है, और जबकि जम्मू कश्मीर की सीमा केवल पाकिस्तान से लगती है। और राज्यों में देखें तो इसकी सीमा आप देखिए लद्दाख की आपकी हिमाचल प्रदेश से लगती है और श्रीनगर जम्मू कश्मीर से लगती है। वहीं जम्मू कश्मीर की देखें तो आप देखेंगे लद्दाख से लगती है, हिमाचल प्रदेश से लगती है और पंजाब से लगती है। और मैप आप लोग देखिए, देखिए कारगिल आप, कारगिल आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यानी कि लद्दाख में पड़ता है। कहाँ? लद्दाख में पड़ता है। और आप देखिए इस क्षेत्र पर जो लद्दाख का ये क्षेत्र है जिसे आप लोग पीओके कहते हैं, ये पाकिस्तान के कब्जे में है। किसके कब्जे में? पाकिस्तान के कब्जे में। हमारा हिस्सा है लेकिन पाकिस्तान कब्जा किए हुए। यहाँ भी आप देखिए पाकिस्तान कब, पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया है। और ये आप देखिए चाइना कब्जा किए हुए लद्दाख पर। कई अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा यहाँ हमारे सैनिकों और चाइना के सैनिकों के बीच झड़प भी हुई थी, हमारे कुछ सैनिक शहीद भी हुए थे।
इस map में आप लोगों को क्लियर दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये पीओके है और ये आप देखिए जम्मू कश्मीर और अक्साई चाइना, पहले का ये map है, ठीक है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि अब इस तरह से आपका हो चुका है। तो अब सभी आप देखिए लद्दाख में पड़ता है ये विवादित क्षेत्र, चाहे जम्मू कश्मीर के पीओके वाला हिस्सा ले लीजिए या फिर अक्साई चीन वाला हिस्सा ले लीजिए, ठीक है। तो ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसे आप लोग लाइन LoC कह देते हैं और आप इसे लाइन ऑफ कंट्रोल कह देते हैं, LoC कहते हैं, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और जिस समय कारगिल युद्ध हुआ था उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ थे। कौन? नवाज, नवाज शरीफ थे, ठीक, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। kargil vijay diwas हर साल इसे आप लोग 26 जुलाई को उन शहीदों की याद में जो उस समय आप देखिए लड़ते हुए शहीद हुए, जिन्होंने आप देखिए कि उस युद्ध में विजय हासिल करवाई, उनकी याद में मनाया जाता है। और जिन्होंने कारगिल युद्ध में अपने देश के लिए लड़ते हुए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया और वीरगति प्राप्त हुए, और इस कार्य के लिए भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन विजय प्रारंभ किया गया था। ऑपरेशन विजय की सफलता के बाद इसे कारगिल विजय का नाम दिया गया। और अभी आप लोगों को अगर देखना है ईमानदार से, ईमानदारी से कोई अपना कर्तव्य निभाता है तो वो हमारी सेना है, और तभी आप देखिए आसानी से हम लोग रह पाते हैं और चैन की नींद सो पाते हैं। 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच जो युद्ध हुआ और इसमें 26 जुलाई 1999 को भारत में, भारत ने विजय प्राप्त की और इस दिन भारतीय सेना ने पाकिस्तान घुसपैठियों द्वारा हड़पी गई प्रमुख चौकियों पर विजय प्राप्त कर ली थी। कारगिल युद्ध 60 दिनों से भी ज्यादा दिनों तक चला था और इस युद्ध का अंतिम दिन 26 जुलाई का था और इसी दिन को हमारा पूरा देश kargil vijay diwas के रूप में मनाता है और देश के जवानों को सम्मान और श्रद्धांजलि अर्पित करता है। और इस युद्ध के कारण दोनों ही सेनाओं के कई सैनिकों की जान भी गई थी और अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक दबाव के चलते पाकिस्तान को अपना रवैया बदलना पड़ा था। और kargil vijay diwas हर साल कारगिल के क्षेत्र में मनाया जाता है और साथ ही हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में भी मनाया जाता है। इंडिया गेट पर आप देख अमा, अमर जवान ज्योति स्थल पर देश के प्रधानमंत्री हर साल देश के बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि भी देते हैं और विभिन्न तरह के आप देखिए उत्सव भी होते हैं। और एक बात और बताऊं आपको, शुरुआत में तो आप देखिए कि पाकिस्तान ने ये माना भी नहीं था कि ये हमारे सैनिक हैं, उसने कहा घुसपैठिए हैं। बाद में मालूम चला आप देखिए कारगिल विजय की अगर थीम की बात करें तो आप देखेंगे इसकी kargil vijay diwas हर साल 26 जुलाई को उन शहीदों की याद में मनाते हैं जिन्होंने कारगिल युद्ध में अपने देश के लिए लड़ते हुए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया और वीरगति को प्राप्त हो गए।
देखिए, जैसा कि आपको बताया है, अगर हम लोग इसके इतिहास में जाएं तो सन 1971 का भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ और उसके बाद लंबे समय तक दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने कभी नहीं आई और शांति व्यवस्था कायम रही। और इस शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए सियाचिन ग्लेशियर के पास आसपास के पर्वतों की चोटियों पर मिलिट्री चेक पोस्ट की स्थापना की गई और इसका परिणाम हमें सन 1980 में हुई मिलिट्री मुठभेड़ के रूप में मिला। और सन 1990 के दौरान कश्मीर में फिर अवांछित गतिविधियों के कारण टकराव हुआ और इनमें से कुछ पाकिस्तान के द्वारा समर-, समर्थित थे। और इस दशक के सन उन्नीस सौ अंठानवे में दोनों ही देशों के द्वारा न्यूक्लियर परीक्षण किए गए और जिनसे युद्ध स्थिति वाले माहौल को हवा देकर और तेज कर दिया गया। और आपको बताऊं, देखिए पाकिस्तान अभी भी आप देखते हैं कि आतंकी घटनाओं को अंजाम देता रहता है, मदद करता रहता है आतंकियों की, लेकिन फिर भी बोलता रहता है कि मैं हम नहीं करते हैं, तो वो दुनिया जानती है, जग जाहिर है उसकी स्थिति। और इस स्थिति को ख़त्म करने के लिए दोनों देशों ने फरवरी 1999 में लाहौर डिक्लेरेशन पर हस्ताक्षर किए और जिसके अनुसार दोनों देश कश्मीर मुद्दे पर शांतिपूर्वक हल के लिए प्रयास करने को राजी हुए थे। और सन उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में ठंडी के ठंड के मौसम में पाकिस्तानी आर्म्स फोर्स के कुछ तत्व गुप्त और बनावटी रूप से ट्रेनिंग लेते हुए पाए गए और साथ ही पाकिस्तानी फौज का एक दल और पैरामिलिट्री फोर्स कथित तौर पर मुजाहिदीन भारतीय क्षेत्र की लाइन ऑफ कंट्रोल LoC की ओर पाए गए। और पूछताछ के दौरान पता चला कि उन उनके इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन बद्र है और इसका उद्देश्य कश्मीर और लद्दाख के बीच की लिंक को तोड़ना है और जिससे भारतीय सेना सियाचिन ग्लेशियर से पीछे हट जाए और पाकिस्तानी भारतीय सरकार को कश्मीर मुद्दे पर अपनी बातें मनवाने के लिए दबाव बना सकें। और इसके अलावा आप देखेंगे पाकिस्तान का यह भी मानना था कि यदि इस मुद्दे पर और कोई टेंशन खड़ा होगा तो यह मुद्दा अंतर्राष्ट्रीय बन जाएगा और इस पर कोई हल जल्द ही प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा एक लक्ष्य यह भी होगा कि पिछले दो दशक से दबे हुए विद्रोह को भड़का दिया जाए, यानी कि वो हर तरह से कोशिश कर रहा था। आप देखिए जितने बार भी हम लोगों ने इसे हराया पाकिस्तान को, हम लोगों ने माफ़ कर दिया एक तरह से, हम लोगों ने कोई शर्तें ज़्यादा थोपी नहीं है, वरना अभी तक कब का हम लोग जो कश्मीर, गुलाम कश्मीर है ना, उसे हम लोग आज़ाद करवा लिए होते। और शुरुआती शुरुआत में प्रारंभिक पूछताछ के बाद भारतीय फौज को लगा कि घुसपैठिए जिहादी हैं और सेना इन्हें कुछ ही दिनों में बाहर निकाल देगी, परंतु बाद में LoC के आसपास की गतिविधियों से और घुसपैठियों द्वारा अपनाई गई योजना पता चलने पर हमारी सेना को यह पता चला कि ये छोटी मोटी मुठभेड़ नहीं, इनका बहुत बड़े पैमाने पर आक्रमण का प्लान है। और एक तो आप देखेंगे कि वो ऊपर बैठे हुए थे और हमारे सैनिक नीचे थे, तो हम लोग उन पर एक तरह से हमला भी नहीं कर पा रहे थे, वो आसानी से हमारे ऊपर हमला कर पा रहे थे और इसीलिए आप देखिए कि इसमें नुकसान भी हमें काफ़ी हुआ था। ऑपरेशन अगर हम लोग विजय की बात करें और फिर आप देखेंगे पाकिस्तान की इस योजना के पता चलने पर भारतीय सरकार ने ऑपरेशन विजय के विजय के रूप में इसका उत्तर उत्तर दिया और जिसमें लगभग दो लाख भारतीय सैनिकों ने भाग लिया था। और अंत में 26 जुलाई 1999 को औपचारिक रूप से युद्ध का विराम हो जाता है और इस दिन को हम लोग विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। और कहते हैं कि इस युद्ध में 527 भारतीय सैनिकों ने अपने प्राणों की बलि दी थी, यानी कि हमारे 527 सैनिक शहीद हुए थे। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि चाइना हो या पाकिस्तान हो, ये देश अपने यहाँ के सैनिकों के मरने वाले जो भी सैनिक रहते हैं उनके, उनकी संख्या नहीं बताती है और इसीलिए हमें क्लियर उनकी जनसंख्या उनकी संख्या का मालूम ही नहीं है। कई रिपोर्टें कहती हैं कि हमसे ज़्यादा उनके सैनिक मरे थे और कई लोग कहते हैं कि हमारे देश के जो सैनिक शहीद हुए उनसे कम उनके मरे थे, मारे गए थे, ठीक है। और ये आप देख ही रहे हैं, एक kargil आपका दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इसका map में भी आप लोगों को अवस्थिति जरूर याद रखना चाहिए। और समय था ये मई जुलाई के बीच का महीना था, ठीक है, 1999 का। इसमें आप लोग याद रख सकते हैं कमांडर और लीडर, इसमें हमारे तरफ से भारत के थे वेद प्रकाश मलिक और उनकी तरफ से परवेज मुशर्रफ। और आप देखिए कि इसमें 527 हमने बताया जैसा, और इनका तीन सौ सत्तावन से चार सौ तिरपन के बीच इनके पाकिस्तानी सैनिक मारे गए थे इसमें। और घायल सैनिक हमारे थे तेरह सौ तिरसठ, इनके छः सौ पैंसठ से अधिक। और इसमें एक और बात आप लोग याद रखिएगा, एक तो उन्हें ऊपर ऊंचाई का फायदा मिला, इसलिए उन्हें कम आप देखिए नुकसान देखने को मिलेगा, हमें ज़्यादा हुआ क्योंकि आसानी से आप देखिए कि वो लोग हम पर हमला कर पा रहे थे। और सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हिंदुस्तान के बंटवारे से पहले kargil लद्दाख जिले के बलिस्ता-, बलूचिस्तान का हिस्सा था और यह क्षेत्र विभिन्न भाषाओं को बोलने वाले और विभिन्न धर्मों के लोगों से आबाद है। और जो यहाँ विश्व के सबसे ऊंची पहाड़ी, पहाड़ों के बीच घटी, घट, घाटियों में निवास करते हैं। और सन उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस में कुछ प्रथम हुए प्रथम कश्मीर युद्ध ने बलिस्तान जिले के दो भागों में बांट दिया था। अब kargil इसका भाग नहीं है और एक पृथक जिला बन गया था। और kargil जिला भारत के जम्मू और कश्मीर राज्य के लद्दाख सब डिवीजन में आता था। और अब, अब देखिए कि आपका लद्दाख अलग हो चुका है तो उसमें आता है। सन उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान की हार हुई और इसके बाद दोनों देशों ने शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किए थे और जिसके अनुसार अब दोनों देशों ने सीमाओं के संबंध में टकराव करने से इनकार, इनकार कर दिया था। लेकिन वो कहते हैं ना कि कुत्ते की पूंछ फुगैया में डाली, मतलब आप देखिए कुत्ते की पूंछ को कितना भी सीधा करने की कोशिश करिए वो होती ही नहीं है। तो पाकिस्तान भी का भी यही हाल है। kargil श्री क्षेत्र श्रीनगर से 205 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और LoC के उत्तर दिशा की ओर है। kargil में भी तापमान हिमालय के अन्य क्षेत्रों की तरह ही होता है। गर्मियों के मौसम में भी ठंड होती है और रात में बर्फीली होती है और सर्दियों में आप देखें तापमान और भी ठंडा होता है, अक्सर माइनस अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है यहाँ।
और आप देखेंगे कारगिल पाकिस्तान की स्कार्दू नामक टाउन से मात्र 173 किलोमीटर दूरी पर है और इसी कारण पाकिस्तान अपने सैनिक दलों को सूचनाएं और गोला बारूद और तोपें मुहैया कराने में सक्षम रहता है। और उस समय हमारे पास देखिए इतनी व्यवस्था नहीं थी वहाँ कारगिल जम्मू कश्मीर भाग भाग में। अब तो आप देखिए बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हो चुका है वहाँ। कारगिल टकराव के दिन की बात करें तो कारगिल युद्ध की तीन प्रमुख अवस्थाएं रही और जिसमें आप देखेंगे सबसे पहले पाकिस्तान ने भारत अधिकृत कश्मीर क्षेत्र में अपनी सेना की घुसपैठ शुरू की और अपनी तोपों की रेंज में आने वाले नेशनल हाईवे वन की ओर के स्थानों पर रणनीतिक पूर्व पूर्वक कब्जा कर लिया। और दूसरे चरण में भारत ने इस घुसपैठ का पता लगाया और भारतीय सेना को इसका जवाब देने के लिए उन स्थानों पर भेजा गया। और अंतिम चरण में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ हो गया और इसका नतीजा हुआ कि भारत ने उन सभी स्थानों पर विजय प्राप्त की जहां पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया था। और अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तानी हुकूमत ने अपनी फौज को लाइन ऑफ कंट्रोल से पीछे हटा लिया था। आप देखिए जिस तरह से उन्हें फायदा मिल रहा था, अगर वो मुझे हम लोगों को फायदा मिलता, हम लोग ऊंचाई पर होते तो आप देखिए कि हम लोग बहुत जल्दी कवर कर लेते, बहुत जल्दी उन्हें पीछे हटा देते, लेकिन उन्हें उसका फायदा था, हमें नुकसान हो रहा था। पाकिस्तान अधिकृत भारतीय क्षेत्र, ये आपको बता चुका हूं कि पीओ के जो आप देखते हैं वो पाकिस्तान के कब्जे में अभी भी है। ये आप देखिए घटनाओं को देख लीजिए। तीन मई तीन मई 1999 क्या हुआ इस दिन? इस दिन आप देखेंगे कि पाकिस्तान की कारगिल में घुसपैठ और जिसकी जानकारी स्थानीय चरवाहों द्वारा मिली। पाँच मई भारतीय सेना गश्ती पर भेजी गई, जिसमें पांच सैनिक पांच हिंदुस्तानी सैनिक पकड़े गए। उन्हें इतना पीड़ित किया गया कि उनकी मौत हो गई, मृत्यु हो गई। नौ मई पाकिस्तानी फौज द्वारा भारी भारी मात्रा में गोला बारूद बारी हुई और कारगिल में हथियारों की भारी मात्रा में क्षति हुई। दस मई को सबसे पहले मद्रास, कक्सर और मुस्कोह क्षेत्र में आप देखेंगे द्रास क्षेत्र में घुसपैठ नोटिस की गई। और दस मई दिन में भारतीय सेना ने अपने कुछ और सैन्य दलों को कश्मीर घाटी क्षेत्र से कारगिल क्षेत्र की ओर भेजा। और 26 मई को आप देखेंगे इंडियन एयरफोर्स ने घुसपैठियों पर आक्रमण कर दिया। और 27 मई को इंडियन एयर फोर्स ने अपने दो फाइटर प्लेन गंवा दिए, एम आई जी इक्कीस और एम आई जी सत्ताईस। इनमें से एक में फ्लाइट लेफ्टिनेंट नचिकेता थे। और 28 मई पाकिस्तान ने हमारे ए I F M I सत्रह को शूट कर दिया, जिसमें चार वायुसेना कर्मियों कर्मियों की मौत हो गई थी। एक जून एक जून को पाकिस्तान द्वारा हमला किया गया और 5 जून को भारतीय सेना ने उन दस्तावेजों को पेश किया जो उन्हें भारतीय सेना की गिरफ्त में आए तीन पाकिस्तानी सैनिकों से मिले थे, जिनमें पाकिस्तान के शामिल होने का सबूत मिला था। 6 जून को आप देखेंगे भारतीय सेना ने कारगिल में अपने सैन्य सुरक्षा बल को बढ़ाया। 9 जून को आप देखेंगे भारतीय सेना ने बटालिक सेक्टर दो की महत्वपूर्ण स्थानों पर फिर से कब्जा कर लिया।
और भारत 11 जून को भारत ने पाकिस्तान के पाकिस्तानी आर्मी के प्रमुख जनरल परवेज मुशर्रफ चाइना विजिट के दौरान और जनरल स्टाफ के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल अजीज खान रावलपिंडी में के बीच हुई बातचीत को पेश किया, जिससे पाकिस्तानी आर्मी के शामिल होने का सबूत था। और पहले आप देखेंगे ये लोग क्या करते थे कि मान ही नहीं रहे थे। और 13 जून को भारतीय सेना ने द्रास में टोलोलिंग को सुरक्षित कर लिया। 15 जून को यूनाइटेड स्टेट्स के तत्कालीन प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन ने टेलीफोन पर भारत बातचीत करके पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को कारगिल से पाकिस्तान फौज को वापस बुलाने को कहा। फिर आप देखेंगे 29 जून भारतीय सेना ने टाइगर हिल के पास दो महत्वपूर्ण पोस्ट पॉइंट पाँच हजार साठ और पॉइंट इक्यावन सौ पर कब्जा वापस ले लिया। 2 जुलाई भारतीय सेना ने कारगिल में तीन और ओर से हमला किया और 4 जुलाई को 11 घंटे की युद्ध के बाद भारतीय सेना टाइगर हिल पर वापस कब्जा प्राप्त करने में सफल रही। एक तो आप लोगों ने देखा होगा कि हमारी सेना पीछे हटने का नाम नहीं लेती, कितनी भी मुश्किल वक्त क्यों ना हो, कितना भी भारी हो। फिर आप देखेंगे 5 जुलाई को भारतीय सेना ने द्रास पर अधिकार प्राप्त कर लिया। वहीं दूसरी ओर तत्कालीन पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने क्लिंटन के साथ हुई मीटिंग्स के बाद कारगिल से पाकिस्तानी फौज हटाने की घोषणा की। और पहले आप देखिए मान नहीं रहा था कि हमारी सेना है। 7 जुलाई को भारत ने बटालियन बटालिक के जुबर हिल्स को भी पुनः प्राप्त कर लिया। 11 जुलाई को पाकिस्तान ने अपने कदम पीछे किए और भारत ने बटालिक में महत्वपूर्ण चोटियों पर कब्जा प्राप्त कर लिया। 14 जुलाई को तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने ऑपरेशन विजय को सफल प्राप्त सफल घोषित किया और सरकार ने पाकिस्तान के साथ वार्ता करने हेतु शर्तें निश्चित की। फिर आप देखेंगे 26 जुलाई को औपचारिक रूप से कारगिल युद्ध समाप्त हुआ और भारतीय सेना ने पाकिस्तानी घुसपैठियों को पूर्ण रूप से उखाड़ फेंकने की घोषणा की। तो इस दिन हमें एक तरह से आज़ाद हो गए हम लोग, लेकिन इसमें हमें अपने कई सैनिकों की शहीदी देनी पड़ी, तब जाकर हमें ये आज़ादी मिली। कारगिल के युद्ध पर विश्व के विभिन्न देशों ने क्या कहा उसे भी जान लीजिए आप लोग। विभिन्न विश्व के विभिन्न देशों द्वारा पाकिस्तान के लाइन ऑफ कंट्रोल को पार करने की निंदा की गई, यानी कि बुराई की गई एक तरह से। और इस संबंध में पाकिस्तान के शुरुआती जवाब कपटपूर्ण रहे और बाद में उन्होंने इसे कश्मीर में स्वतंत्रता सेनानियों के प्रयास से जोड़ दिया। अगर पाकिस्तान की इस बयानबाजी को सच मान लिया जाए तो पाकिस्तान द्वारा अपनी फौज के दो सैनिकों को निशान ए हैदर, पाकिस्तान का सर्वोच्च मिलिट्री सम्मान और अन्य नब्बे को सैनिकों को मरणोपरांत बहादुरी पुरस्कार दिया दिया गया और इस पूरे मामले में पाकिस्तान के शामिल होने को स्पष्ट करता है। अंतर्राष्ट्रीय दबाव, जी एट देशों ने इस पर भारत का पक्ष लिया था और LoC क्रॉस करने पर पाकिस्तान की निंदा की थी और यूरोपीय यूनियन ने भी LoC क्रॉस करने के मुद्दे पर पाकिस्तान को दोषी ठहराया था। अन्य संस्थाओं जैसे एशियन रीजनल फोरम ने भी पाकिस्तान द्वारा LoC क्रॉस करने पर भारत द्वारा उठाए गए कदमों को भी सही ठहराया था।
और इस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तानी प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को भारतीय क्षेत्रों में अपनी फौज को वापस बुलाने का निर्णय लेना पड़ा था। और कारगिल युद्ध स्मारक भारतीय सेना द्वारा द्रास में kargil war memorial का प्रमुख प्रवेश द्वार आपको दिखाई दे रहा होगा। और भारतीय सेना द्वारा द्रास में टोलोलिंग हिल की तलहटी में kargil war memorial बनाया गया। यह मेमोरियल शहर के मध्य से पाँच किलोमीटर की दूरी पर टाइगर हिल के पार बनाया गया। इसका निर्माण कारगिल युद्ध में शहीद हुए जवानों की याद में किया गया है। और मेमोरियल के मुख्य द्वार पर बीसवीं सदी के प्रसिद्ध हिंदी कवि श्री माखनलाल चतुर्वेदी चतुर्वेदी द्वारा लिखी गई कविता पुष्प की अभिलाषा लिखी गई है। और मेमोरियल की दीवारों पर उन जवानों के नाम अंकित हैं जिन्होंने कारगिल युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान दिया था। और जो जो जाते हैं लोग यहाँ घूमने के लिए वो इन्हें पढ़ सकते हैं। एक संग्रहालय मेमोरियल से भी जुड़ा हुआ है और जिसका निर्माण ऑपरेशन विजय की सफलता और हमारे देश की जीत को मनाने के लिए मना किया गया है। और इस संग्रहालय में हमारे देश के बहादुर जवानों के चित्र, युद्ध के महत्वपूर्ण दस्तावेज, रिकॉर्डिंग्स, पाकिस्तानी हथियार और युद्ध में प्रमुख सेना के औपचारिक प्रतीक आदि रखे गए हैं। तो कभी जाएंगे तो आप लोग जरूर देखिएगा। और दे इस मेमोरियल के अलावा हमारे देश का पटना शहर में भी kargil war memorial बनाया गया, यह भी हमारे देश की विजय का प्रतीक है। कुछ आप देखिए अनमोल वचन भी दिए गए जिसे आप लोग स्टेटस कह देते हैं, विचार कह देते हैं। कारगिल दिवस पर कुछ विचार इस तरह से, जैसे सुविचार, वहाँ बिना किसी लिखित आदेश के वापस ले लिया जाएगा, ये आदेश वहाँ कभी भी जारी नहीं होंगे। चुप रहने के लिए बर्फ में पड़ाव थे, जब बिगुल बजेगा तब वे आगे बढ़ेंगे और फिर से मार्च करेंगे। अगर कोई व्यक्ति यह कहता है कि वह मौत से नहीं डरता है तो वह यकीनन या तो झूठ बोल रहा है या फिर वह गोरखा होता है, गोरखा या गोरखा। कुछ लक्ष्य इतने योग्य हैं कि ये हारने के लिए भी गौरवशाली है। आप कभी भी नहीं रह सकते हैं जब तक कि आप करीब करीब मर नहीं जाते हैं। और इसके लिए जो लड़ाई का चयन करता है उसके जीवन में विशेष स्वाद होता है। इसके संरक्षण का कभी भी कभी भी पता नहीं चलेगा। और आश्चर्य है कि क्या हमारे देश के राजनीतिक राजाओं ने में से जिन्हें देश की रक्षा के लिए रखा गया है, वे एक गोरिल्ला से गोरिल्ला गोरिल्ला से गोरिल्ला, एक मोटर से मोर्टार, एक तोप से बंदूक भेद सकते हैं। और हालांकि महान कई और भी हो सकते हैं। और आप देखेंगे शत्रु हमसे सिर्फ 450 वर्ग फीट दूर है, हम अधिक मात्रा में हैं, मैं एक इंच भी वापस नहीं करूंगा, लेकिन हमें हमारे आखिरी आदमी और आखिरी दौर के लिए लड़ना होगा। यदि मेरी मौत पर मेरा खून साबित करने से पहले हमला हो गया तो मैं कसम खाता हूँ मैं मौत को मार दूंगा। नहीं सर, मैं मेरे टैंक का परित्याग नहीं करूंगा, मेरी बंदूक काम कर रही है, मैं इन कमीनों से भिड़ जाऊंगा।
आप देखिए हमारे जो जवान थे वही, मैं अपने देश के लिए और अधिक चोटियों पर कब्जा करना चाहता हूँ। हमारी यात्रा केवल दोस्तों के लिए सबसे अच्छी और दुश्मनों के लिए सबसे खराब है। हम अदम्य हैं और हम निडर हैं। ये सभी आप देखिए उन्हीं के द्वारा कहा जा रहा है, सैनिकों की। और भगवान हमारे दुश्मनों पर दया कर सकता है, किंतु हम नहीं करेंगे। एक योद्धा की जो युद्ध में अपनी जान की कुर्बानी देकर स्वर्ग में सम्मानित हो रहे हैं, युद्ध के मैदान में उनकी मृत्यु विलाप नहीं है। हमारे लिए जो रोज की दिनचर्या है, क्या आपके लिए वह जीवन भर का एडवेंचर है? सहयोग से एक सिपाही चुनाव में प्यार चुनाव में प्यार से रहता है और पेशे से मार डालता है। कठिन पुरुष के लिए आखिरी समय भी कठिन नहीं है। कई जगह परिवर्तन ले लिया जाता है, किंतु एक परिवर्तन वही रहता है, आपका कार्य और कर्तव्य। आप सभी बाधाओं के बावजूद भी देश की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है। समय और समय सब कुछ है। हार और जीत के बीच पाँच मिनट का भी फर्क हो सकता है, ये सही है। और ऊपर वाले से दुआ करिए, क्योंकि आप देखिए इस युद्ध में जो भी हमारे देश के शहीद हुए होंगे सैनिक, उनके परिवारों से पूछिए दुख के बारे में, तो इनकी आत्मा को शांति मिले और उस परिवार को आप देखिए ज़रूर आप समझ सकते हैं, क्योंकि एक परिवार का, जिस परिवार का कोई मेंबर जाता है वही समझ सकता है उनका बेहतर दुख। चलिए, तो ये कहानी रही है कारगिल विजय की, कारगिल युद्ध की। और बताइए किसी पर बात करनी हो तो उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।